हेलो दोस्तों, intelecto डॉट इन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और लगातार अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो हम लोग यहां पर UPPCS, RO/ARO और BEO के लिए जीएस के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर चर्चा कर रहे हैं और इस चर्चा के अंतर्गत आज आपकी यह अड़तीसवीं क्लास है और इस क्लास में हम लोग भारत के सभी प्रमुख बंदरगाहों के संदर्भ में चर्चा करने वाले हैं। जब भी आप UPPCS या इसके द्वारा आयोजित कराई जाने वाली अन्य परीक्षाओं के विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों को उठाकर देखेंगे तो जो भारत के तेरह बड़े प्रमुख बंदरगाह हैं उनसे लगातार प्रश्न पूछा जाता है। और भूगोल के अंतर्गत जो भारतीय परिवहन वाला जो टॉपिक है वहां पर ज़्यादातर जो प्रश्न हैं वो बंदरगाहों से ही बनते हैं। उसके बाद क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो सड़क परिवहन से आते हैं और उसमें नेशनल हाईवे के संदर्भ में ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो आज यहाँ पर हम देखेंगे भारत के जो तेरह प्रमुख बड़े बंदरगाह हैं उनके बारे में। बाद बाकी छोटे बंदरगाहों से प्रश्न नहीं बनते हैं या फिर कभी कभार एकाध प्रश्न पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो टॉपिक को करते हैं स्टार्ट। बहुत अच्छे से चीजों को देखना ताकि आप एक ही बार में सारी चीजों को समझ पाएं। एक चीज और डिस्कस कर लेते हैं कि यहां से जो प्रश्न है वो कैसे बनेंगे। तो एक तो अवस्थिति के संदर्भ में प्रश्न आ सकता है, ठीक है, कि बंदरगाह किस राज्य में है ये आ सकता है, और किस तट पर है, ठीक है, क्योंकि बंदरगाह तट पर स्थित होते हैं तो यहां पर क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि बंदरगाह पश्चिमी तट पर स्थित है या पूर्वी तट पर स्थित है। और क्या हो सकता है, और क्रम से लगाने के लिए भी यहां से प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, तो कैसे पूछेगा, जैसे कि पूछ लेगा उत्तर से चार बंदरगाह दे दिए, फिर उनको उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित कीजिए, या फिर कोई वन लाइनर जो फैक्ट होता है सीधा सीधा वो भी पूछा जा सकता है। तो सारी चीजों पर हम लोग यहाँ पर आज चर्चा करेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद अगर बंदरगाह से कोई प्रश्न बनता है तो उसको आप बहुत ही आसानी से हल कर पाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि भारत में इस समय पर तेरह बड़े बंदरगाह हैं, ठीक है, और लगभग दो सौ छोटे बंदरगाह हैं। तो संख्या याद रखना ये वाली कि भारत में वर्तमान में तेरह बड़े बंदरगाह हैं। अब मैप में थोड़ा सा उनको इंडिकेट करके देख लेते हैं कि वो बंदरगाह कहां कहां पर स्थित हैं। तो आपको ये तो पता ही होगा कि बंदरगाह तट पर होते हैं, और बंदरगाह होते क्या हैं कि जो पानी वाले जो जहाज चलते हैं जिन्हें आप शिप कहते हैं, तो उन शिप के माध्यम से विदेशों से मतलब आयात किया जाता है चीज़ों का, या फिर भारत से विदेशों में चीज़ों को निर्यात किया जाता है। तो वो जो जहाज रुकते हैं और उन पर जो माल भरा जाता है या फिर वहाँ से माल उतारा जाता है, तो वो जो क्षेत्र होता है, जो स्टेशन टाइप का होता है, उसे ही बंदरगाह कहते हैं। ठीक है, जैसे ट्रेन में आप मान के चलिए कहीं भी ट्रेन मालगाड़ी खड़ी होती है, उसका सामान उतारा जाता है, भरा जाता है, तो वो तो रेलवे स्टेशन हो गया। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर उनको बंदरगाह कहते हैं, यानी कि पोर्ट कहते हैं इंग्लिश में। ठीक है, तो भारत के तेरह बड़े बंदरगाहों की स्थिति को अभी हम लोग देखते हैं बहुत अच्छी तरीके से। इधर से पश्चिमी तट से स्टार्ट करते हैं, गुजरात सबसे पहले है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कांडला बंदरगाह है। उसके बाद महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर दो हैं, एक मुंबई और दूसरा है नहावा सेवा। ठीक है, उसके बाद गोवा है, गोवा में देखें तो जुआरी नदी पर मुरमगांव बंदरगाह है। कर्नाटक में देखें तो यहाँ पर है न्यू मैंगलोर। ठीक है, केरल में देखें तो कोचीन है, जिसे कि आप कोच्चि बंदरगाह के नाम से जानते हैं। तमिलनाडु की बात करें तो यहाँ पर तीन बड़े बंदरगाह हैं, कौन से? एक तो मन्नार की खाड़ी में आपका हो गया तूतीकोरिन, उसके बाद यहाँ पर चेन्नई और यहाँ पर हो गया एन्नौर। तो ध्यान रखना कि तमिलनाडु में तीन बड़े बंदरगाह हैं। तमिलनाडु के ऊपर देखें तो आंध्र प्रदेश है, यहाँ पर जो बड़ा बंदरगाह है उसका नाम है विशाखापत्तनम। उसके बाद आंध्र प्रदेश के ऊपर देखें तो उड़ीसा है, जहां पर कि बड़ा बंदरगाह है पारादीप। और उड़ीसा के ऊपर देखें तो ये पश्चिम बंगाल है, जहां पर कि बड़ा बंदरगाह है कोल कोलकाता। ठीक है, और एक आपका बंदरगाह है अंडमान निकोबार में, जो कि है पोर्ट ब्लेयर। बाद बाकी ध्यान रखना कि हाल ही में पोर्ट ब्लेयर का नाम चेंज करके श्री विजयपुरम कर दिया गया है, तो ये भी चीज ध्यान रखना। तो ये भारत के तेरह बड़े बंदरगाह हैं, इनको बहुत अच्छी तरीके से देख लिए देख लीजिए। गुजरात में कांडला, महाराष्ट्र में मुंबई और नहावा सेवा, गोवा में मुरमगांव, कर्नाटक में आपका हो गया न्यू मैंगलोर, कोच उसमें केरल में हो गया कोचीन, तमिलनाडु में आपके होगा तूतीकोरिन, चेन्नई और एन्नोर, विशाखा आंध्र प्रदेश में हो गया विशाखापत्तनम और उड़ीसा में हो गया पारादीप, पश्चिम बंगाल में हो गया कोलकाता और एक हो गया संघ शासित प्रदेश अंडमान एवं निकोबार में जो कि है पोर्ट ब्लेयर। तो इन तेरह बंदरगाहों को बहुत ही अच्छी तरीके से देख लीजिए। क्वेश्चन राज्यवार पूछा जा सकता है कि किस राज्य में कौन सा है या फिर कौन सा पश्चिमी तट पर है, कौन सा पूर्वी तट पर है, इस तरीके से घुमा के प्रश्न बन सकता है। या फिर क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि चार बंदरगाह दे दिए और फिर पूछ लेगा कि इनको उत्तर से दक्षिण या फिर दक्षिण से उत्तर के क्रम में व्यवस्थित कीजिए, तो ऐसे भी बन सकता है क्वेश्चन। ठीक है, तो इनको बहुत अच्छी तरीके से आप लोग देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको लेना है जैसे भी, या फिर आप नोट कर रहे हो तो नोट की कर लिया करिए। अब हम लोग एक एक करके सभी प्रमुख बंदरगाहों मतलब इन सभी तेरह बंदरगाहों के संदर्भ में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कांडला की, जो कि कहाँ पर है, गुजरात में। अभी आप लोगों ने देखा तो मैं बार बार अब मैप नहीं दिखाऊंगा, आप चाहें तो एक बार फिर इसको बहुत अच्छी तरीके से देख सकते हैं। फिर हम लोग सीधा चर्चा करते रहेंगे। मैप ये हो गया जितना होना था इसका। <clears throat> तो ध्यान रखना, कांडला पोर्ट को दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखना। कांडला जो बंदरगाह है उसे दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट के नाम से जाना जाता है और यह कहाँ पर है, गुजरात में। गुजरात में एग्जैक्ट इसकी लोकेशन देखें तो यह कच्छ की खाड़ी में स्थित है। बाद बाकी कांडला बंदरगाह से पेट्रोलियम और उर्वरक का आयात किया जाता है। और एक चीज ध्यान रखना कि कांडला बंदरगाह से सिर्फ आयात होता है, इसीलिए इसको आयात पत्तन कहते हैं। तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को आयात पत्तन कहते हैं, तो वो कहते हैं कांडला बंदरगाह को, क्योंकि यहाँ से सिर्फ आयात होता है और किसी भी वस्तु का यहाँ से निर्यात नहीं किया जाता है। ठीक है, तो सिर्फ आयात होता है, इसलिए कांडला हो गया आपका आयात पत्तन। बाद बाकी भारत में, सॉरी उत्तर भारत में आपूर्ति करने वाला कांडला सबसे बड़ा बंदरगाह है। यानी कि कांडला बंदरगाह पर जो पेट्रोलियम और उर्वरक का आयात किया जाता है उसे पूरे उत्तर भारत में उसका प्रयोग होता है, इसीलिए उत्तर भारत में आपूर्ति करने वाला कांडला सबसे बड़ा बंदरगाह है। बाद बाकी कांडला को मुक्त व्यापार क्षेत्र भी घोषित किया गया है।
ठीक है, मुक्त व्यापार क्षेत्र यानी कि यहाँ पर जो भी चार्जेस होते हैं सरकार के वो नाम मात्र के होते हैं या फिर फ्री होते हैं, और जो टैक्सेशन वगैरह होता है वो भी यहाँ पर बिल्कुल छूट होती है। तो ये मुक्त व्यापार क्षेत्र के अंतर्गत आता है। जब आप इकोनॉमिक्स में पढ़ेंगे तो ये उसका टर्म है, वहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी आप इतना समझिए कि कांडला को मुक्त व्यापार क्षेत्र घोषित किया गया है। अगला बंदरगाह है मुंबई। सभी को पता है ये कहाँ पर है, ये महाराष्ट्र में है और यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है। तो ये चीज ध्यान रखना, क्वेश्चन जो है वो प्राकृतिक और कृत्रिम के संदर्भ में भी पूछा जा सकता है। प्राकृतिक बंदरगाह आप समझ ही गए कि जो पूरी तरीके से प्रकृति द्वारा निर्मित हुआ है, और जो कृत्रिम बंदरगाह है उसमें मानव के द्वारा चीजों को निर्मित किया जाता है। तो जो मुंबई है वो एक प्राकृतिक बंदरगाह है, और एक फैक्ट याद रखना कि यह भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है, तो वो है मुंबई। बात बाकी मुंबई जो बंदरगाह है उसके माध्यम से भारत का सर्वाधिक व्यापार होता है। तो भारत का सर्वाधिक व्यापार किस बंदरगाह से होता है? मुंबई से। ठीक है, इसके संदर्भ में बस इतना ही। आगे बढ़ते हैं तो बात करते हैं न्हावा शेवा की, जो कि महाराष्ट्र में ही स्थित है और मुंबई जो बंदरगाह है उसका यह सहायक बंदरगाह है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ध्यान रखिए कि जो न्हावा शेवा है उसको जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है और यह मुंबई का सहायक बंदरगाह है। सहायक बंदरगाह का मतलब ऐसा होता है कि जैसे यहाँ पर मेन जो बंदरगाह है महाराष्ट्र में वो है मुंबई। अब मुंबई बंदरगाह पर बहुत ज़्यादा जो दबाव है उसको कम करने के लिए एक अलग बंदरगाह बना दिया जाता है पास में, उसी को बोलते हैं सहायक बंदरगाह। तो जो न्हावा शेवा है वो मुंबई का सहायक बंदरगाह है। ठीक है, और यह एक कृत्रिम बंदरगाह है। कृत्रिम मतलब मानव निर्मित। तो ध्यान रखना न्हावा शेवा कृत्रिम बंदरगाह है। साथ ही यह भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है। आप देखते होंगे जहाज़ों पर बहुत सी चीज़ों के कंटेनर लदे हुए आते हैं, तो उस हिसाब से हम देखें तो भारत का सबसे बड़ा जो बंदर, बंदर मतलब कंटेनर बंदरगाह है, यानी कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में कंटेनरों को उतारा जा सकता है और रखा जा सकता है। ठीक है, तो भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है न्हावा शेवा।
उसके बाद मुर्मगांव की बात करें तो यह जुआरी नदी पर स्थित है, महाराष्ट्र में आप देखेंगे, सॉरी गुजरात में, सॉरी गुजरात नहीं गोवा में जुआरी जो नदी है उसी पर यह मुर्मगांव बंदरगाह स्थित है। बात बाकी ध्यान रखना कि जो मुर्मगांव है वो पर्यटन की दृष्टि से भी एक बहुत महत्वपूर्ण बंदरगाह है और मुर्मगांव जो है वो एक प्राकृतिक बंदरगाह है। बाद बाकी बाद बाकी इसी मुर्मगांव बंदरगाह से ईरान को भारत का लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन बनता है कि किस बंदरगाह के माध्यम से ईरान को लौह अयस्क निर्यात किया जाता है, ठीक है, तो मुर्मगांव बंदरगाह से। इस तरीके के भी प्रश्न बनते हैं वन लाइनर में बहुत, तो इन पर भी ध्यान देना आप लोग। बाद बाकी मुर्मगांव एक प्राकृतिक बंदरगाह है, जुआरी नदी पर स्थित है और यह पर्यटन की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। उसके बाद न्यू मैंगलोर बंदरगाह की बात करें तो अभी आपने मैप में देखा कर्नाटक में यह स्थित है और इसके संदर्भ में एक फैक्ट आपको ये ध्यान रखना है कि जो कुद्रेमुख का लौह अयस्क है कर्नाटक में, जहाँ पर कि सबसे ज़्यादा लोहा होता है वो जगह है कुद्रेमुख, तो वहाँ का जो लौह अयस्क है उसको इसी न्यू मैंगलोर बंदरगाह के माध्यम से विदेशों में निर्यात किया जाता है, ठीक है। अगला देखो कोचीन, या फिर इसे आप कोची कह लो, तो ये कहाँ पर है? ये केरल में स्थित है और यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है, और यह लैगून में स्थित है। तो लैगून झील के बारे में जब मैंने झीलों के संदर्भ में पढ़ाया था तो बताया था लैगून क्या होती है। तो ये जो कोचीन बंदरगाह है ये लैगून पर ही स्थित है। बाद बाकी यहाँ पर कोचीन में देखेंगे तो कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड स्थित है और यह भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड है। शिपयार्ड में क्या होता है, या तो जहाजों का निर्माण होता है या जहाजों की जो मरम्मत होती है वो, ठीक है। तो शिपयार्ड का काम भी समझ लीजिए, यहाँ पर जहाजों का निर्माण किया जाता है जो पानी वाले जहाज होते हैं, या फिर उनकी मरम्मत की जाती है। तो जो कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड है वह भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड है, ये भी पूछा जा चुका है। उसके बाद हम लोग पूर्वी तट के बंदरगाहों की बात करें तो उसमें तूतीकोरिन है, ठीक है, इसको वी ओ चिदम्बरनार पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। बाद बाकी तूतीकोरिन आपको पता ही होगा, मैप में देख ही लिया ये कहाँ पर है, तमिलनाडु में मन्नार की खाड़ी में, ठीक है, लिखा हुआ है मन्नार की खाड़ी में तमिलनाडु में स्थित है और तूतीकोरिन एक कृत्रिम बंदरगाह है। ये जरूर ध्यान रखना कि कौन सा बंदरगाह प्राकृतिक है और कौन सा कृत्रिम, ठीक है।
और आप ध्यान रखना कि तूतीकोरिन जो है उसको मत्स्य पत्तन भी कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को मत्स्य पत्तन कहते हैं, तो ये कहते हैं तूतीकोरिन को। अगला देखिए चेन्नई, ये भी तमिलनाडु में स्थित है और यह कृत्रिम और खुला सागरीय बंदरगाह है। ठीक है, खुला सागरीय मतलब बिल्कुल खुले सागर में स्थित है और चेन्नई देश का प्राचीन बंदरगाह है। ठीक है, जब भी आप प्राचीन काल में भी यहाँ से व्यापार को देखेंगे तो इसी चेन्नई बंदरगाह के माध्यम से प्राचीन काल में भी व्यापार किया जाता था, तो यह देश का प्राचीन बंदरगाह है। बाद बाकी एक फैक्ट याद रखना कि भारत का जो औसत समुद्र तट है वो चेन्नई से ही मापा जाता है। भारत का औसत समुद्र तट जो है वो चेन्नई से ही मापा जाता है। ठीक है, अगला तमिलनाडु में चेन्नई के पास ही स्थित है एन्नौर, इसको कामराज बंदरगाह के नाम से भी जानते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एन्नौर बंदरगाह को कामराज बंदरगाह के नाम से जानते हैं और इसकी लोकेशन की बात करें तो यह चेन्नई के समीप ही स्थित है। बाद बाकी यह देश का सबसे बड़ा कंप्यूटराइज्ड, सबसे बड़ा और प्रथम, ठीक है, यह देश का प्रथम सबसे बड़ा कंप्यूटराइज्ड और निगमित बंदरगाह है। इस तरीके के भी फैक्ट पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। एन्नौर बंदरगाह देश का प्रथम सबसे बड़ा कंप्यूटराइज्ड और निगमित बंदरगाह है। बाद बाकी इस बंदरगाह का जो निर्माण है वो चेन्नई बंदरगाह पर दबाव कम करने के लिए किया गया है, यानी कि जो एन्नौर है वो चेन्नई का सहायक बंदरगाह है। जिस तरीके से आपने अभी देखा था कि जो नहावा सेवा है वो मुंबई का सहायक बंदरगाह है, इसी तरीके से जो एन्नौर है वो चेन्नई का सहायक बंदरगाह है। बाद बाकी एन्नौर जो बंदरगाह है उसका निर्माण एशियाई विकास बैंक की सहायता से हुआ है। जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसकी सहायता से ही इस एन्नौर बंदरगाह का निर्माण कराया गया है। <clears throat> फिर आंध्र प्रदेश में स्थित विशाखापत्तनम की बात करें तो यह देश का सबसे गहरा बंदरगाह है। यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ध्यान रखना, विशाखापत्तनम देश का सबसे गहरा बंदरगाह है और यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है। बाद बाकी विशाखापत्तनम बंदरगाह के संदर्भ में विशेष फैक्ट ये ध्यान रखना कि जो विशाखापत्तनम बंदरगाह है वो डॉल्फिन नोज पहाड़ी के पास स्थित है और इसी कारण यह तेज हवाओं से सुरक्षित रहता है, क्योंकि जब बहुत तेज हवाएँ चलती हैं तो वहाँ जो जहाज आते हैं वो अपने मार्ग से इधर-उधर विचलित होते हैं या फिर बहुत ज़्यादा हिलते हैं। लेकिन विशाखापत्तनम का जो बंदरगाह है वो डॉल्फिन नोज पहाड़ी के पास स्थित है और इसी कारण यह तेज हवाओं से सुरक्षित रहता है, क्योंकि जो पहाड़ी है वो तेज हवाओं को रोक लेती है।
बाद बाकी बैलाडीला की खान आप लोग जानते ही होंगे, जिससे कि लौह अयस्क निकाला जाता है। तो उस लौह अयस्क को इसी विशाखापत्तनम बंदरगाह के माध्यम से निर्यात किया जाता है, ठीक है। तो बैलाडीला का लौह अयस्क विशाखापत्तनम बंदरगाह से निर्यात होता है। उसके बाद पारादीप की बात करें, ये कहाँ पर है? उड़ीसा में स्थित है और यह महानदी के मुहाने पर है, ध्यान रखना, ठीक है। महानदी के मुहाने पर है, महानदी एक नदी है, तो महानदी के मुहाने पर यह पारादीप बंदरगाह स्थित है और यह लेगून पर स्थित है, ठीक है। लेगून आप लोग जानते ही होंगे। और झारखंड और उड़ीसा का जो लौह अयस्क है वो इसी पारादीप बंदरगाह के माध्यम से जापान को निर्यात किया जाता है, ठीक है। तो झारखंड और उड़ीसा का जो लौह अयस्क है वो कहाँ से? पारादीप बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है। बाद बाकी पारादीप का पृष्ठ प्रदेश खनिज संपदा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो ये तो सभी जानते होंगे, जो पारादीप के आसपास का क्षेत्र है, यानी कि जो उड़ीसा के आसपास का क्षेत्र है, वो खनिज संपदा की दृष्टि से तो संपन्न है ही। तो ये भी फैक्ट ध्यान रखना। उसके बाद बात करते हैं पश्चिम बंगाल में स्थित कोलकाता बंदरगाह की, ठीक है। तो ये जो बंदरगाह है ये हुगली नदी पर स्थित है, ठीक है, ये ध्यान रखना, किस पर? हुगली नदी पर स्थित है। और कोलकाता बंदरगाह का जो मुख्य पोताश्रय है वो खिदिरपुर में स्थित है। पोताश्रय मतलब जहां पर कि जहाज आकर आश्रय लेते हैं, यानी कि खड़े होते हैं, तो वो कहां पर है कोलकाता बंदर का मुख्य पोताश्रय? खिदिरपुर, वहां पर एक जगह है, वहां ये स्थित है। और समुद्र में स्थित जो इस बंदरगाह का पोताश्रय है वो है डायमंड हार्बर, ये काफी प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ध्यान रखना, कोलकाता बंदरगाह का जो समुद्र में स्थित पोताश्रय है वो डायमंड हार्बर है और जो मुख्य पोताश्रय है वो है खिदिरपुर, ठीक है। और एक हल्दिया बंदरगाह है जो कि कोलकाता का सहायक बंदरगाह है। तो देखो, जितने भी बड़े बंदरगाह होते हैं उनमें क्या होता है कि उन पर बहुत ज़्यादा दबाव रहता है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जहाज आते हैं जाते हैं, तो उन पर दबाव रहता है। तो उस दबाव को कम करने के लिए हमेशा क्या किया जाता है कि उसी के पास में एक अलग बंदरगाह बना दिया जाता है ताकि जो मुख्य बंदरगाह है उस पर दबाव कम हो जाए। तो हल्दिया कोलकाता के पास बना दिया गया, तो ध्यान रखना हल्दिया कोलकाता का सहायक बंदरगाह है। बाद बाकी हल्दिया जो बंदरगाह है वो बाह्य पत्तन का विशिष्ट उदाहरण है, ठीक है। ध्यान रखना हल्दिया जो बंदरगाह है वो बाह्य पत्तन का प्रमुख उदाहरण है, ठीक है।
उसके बाद पोर्ट ब्लेयर की बात कर लेते हैं, तो ये अंडमान निकोबार में है और यह भारत का तेरहवां सबसे बड़ा बंदरगाह है, यानी कि इसको सबसे बाद में घोषित किया गया है। कब? 2010 में। ठीक है, तो ये हो गए भारत के सभी प्रमुख बंदरगाह और उनके संदर्भ में प्रमुख तथ्य। अवस्थिति याद रखना, राज्यवार भी, तट के हिसाब से भी और उत्तर दक्षिण के हिसाब से भी। बाद बाकी कृत्रिम है या, या फिर प्राकृतिक, ये सभी बंदरगाहों के संदर्भ में याद रखना। बाद बाकी जिनके बारे में मैंने नहीं बताया है तो उनके बारे में याद रखने की जरूरत नहीं है। बाद बाकी जिनके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है उनको जरूर याद कर लें, क्योंकि वहीं से क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आई होप चीज़ें आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, और आप लोग लगातार इन वीडियोस को देखते रहिए और अब लगातार क्लासेस आपके सामने आएंगी और बड़ी तेज़ी से आएंगी। बीच में मैं थोड़ा व्यस्त हो गया था, इसीलिए दो से तीन दिन क्लास नहीं आ पाई आपकी, लेकिन अब कंटिन्यू क्लासेस आपकी होंगी। तो लगातार इन वीडियोस को देखिए, लाभ उठाइए और अपने साथियों तक इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिए। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।